सोशल मीडिया हो या राजनीतिक मंच, हर जगह पर बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav अपनी दमदार उपस्थिति के लिए जाने जाते हैं। लेकिन फिलहाल तेजस्वी हर एक जगह से नदारद हैं। तेजस्वी को आखिरी बार 1 जनवरी 2022 में पटना में मां राबड़ी देवी के आवास पर पत्नी राजश्री के साथ कंबल बांटते देखा गया। उनके करीबी और इनके विरोधी दोनों ने नोटिस किया कि 1 जनवरी के बाद ना तो तेजस्वी नजर आ रही हैं, ना ही उनकी पत्नी नजर आ रही हैं। बिहार में फिलहाल बवाल मचा है। RRB-NTPC विरोध को लेकर आप सब जानते हैं बिहार किस तरह से जल रहा है। रेलवे की बोगियों को जला दिया गया है, हाईवे जाम है, ट्रेन की पटरियों पर छात्र विरोध करने के लिए उतर आए हैं। पप्पू यादव इस राजनीति में उतर गए हैं, लेकिन तेजस्वी गायब हैं। बिहार के राजनीतिक परिदृश्य से tejashwi yadav के अचानक गायब हो जाने पर सत्ताधारी दल के नेता दबी जुबान में गाना गा रहे हैं, गुम है किसी के प्यार में। tejashwi yadav को लेकर जेडीयू के प्रवक्ता neeraj kumar ने तंज वाले अंदाज में पूछा है कि तेजस्वी आजकल है कहाँ। जेडीयू प्रवक्ता ने ये तो पूछ दिया, लेकिन ये सवाल है तो आरजेडी के लोगों के मन भी। tejashwi yadav के करीबियों को भी नहीं पता कि फिलहाल वो कहाँ हैं। उन्हें ध्यान है कि तेजस्वी अपनी शादी के बाद यूरोप जाने की प्लानिंग कर रहे थे। हालांकि इस योजना के आड़े आ रहा था उनका पासपोर्ट, जो ईडी के पास जब्त पड़ा था। अनुमान लगाया जा रहा है कि जनवरी के पहले हफ्ते में तेजस्वी को पासपोर्ट मिल गया, जिसके बाद वो अपनी पत्नी के साथ विदेश चले गए। हालांकि समर्थकों ने तेजस्वी के सक्रिय न रहने पर जो सवाल उठाया है उस पर कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन सत्ता पक्ष तंज कसने का जो मौका मिला है उसे हाथ से कतई गंवाने नहीं दे रहा। तेजस्वी की गैर मौजूदगी को लेकर जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता और विधान पार्षद neeraj kumar ने कहा, राजनीति कैजुअल ड्यूटी नहीं होती, इसमें आपको 24 घंटे समय देना पड़ता है। neeraj kumar के इस बयान के बाद ये इत्तेफाक है या वाकई तेजस्वी की सक्रियता कि वो खामोश हैं, अब तक फिलहाल देखना होगा tejashwi yadav की खामोशी जेडीयू के लिए कितनी उलझनें पैदा करती हैं, क्योंकि बिहार में फिलहाल बवाल मचा है। Next9newsnation की रिपोर्ट।